अबाज अंसारी कासगंज जेल से गाजीपूर आ रहा है कासगंज जेल से गाजीपूर जेल पहुंच चुका है यही बड़ा अपडेट आपको इस वक्त का दे रहे हैं तस्वीरे भी दिखा रहे हैं अबाज अंसारी गाजीपूर जेल पहुंचा लेकिन उससे पहले आज कल और परसो ये वो तीन दिन है जो अबाज अंसारी के पास है कास गंज जेल से दूर गाजी पूर जेल में रहने के इन तीन दिनों में घर परिवार की कारिक्रम में शिर्कत करेगा सुपिम कोर्ट से गुहार लगाई थी कि पिता की कबर पर फातिहा पड़ने दिया जाए जिस पर तीन दिन की पैरोल मिली है अबास अंसारी को कास गंज जेल से गाजीफूर जेल दो जेल लाया गया है जहां पर वो तीन दिनों तक रहेगा और सुप्रिम कोर्ट ने मुक्तार अंसारी के फातिया कारक्रम में सामिल होने के लिए अबास अंसारी को ये कश्टरी पैरोल दी है आज गाजीपूर जेल से अबास अंसारी मुहमदाबार ले जाया जाएगा जहां वो मुक्तार की कबर पर पात्या कारक्रम में सामिल होगा जिसके बाद उसे वापस गाजीपूर जेल लाया जाएगा और रात में वो गाजीपूर जेल में ही रहेगा कल भी वो गाजीपूर जेल में रहेगा और परसों भी गाजीपूर जेल में रहेगा तीन दिनों के बाद कश्ट्री पैरोल खत्म होने पर अबास अंसारी को वापस कासगंज जेल ले जाया जाएगा मनिज मिस्रा नियूजटीन गाजीपूर तो मेरे सहयोगी की आप ये रिपोर्ट देख रहे हैं देखिए गाजीपूर जेल पहुंच चुका है हम आपको तस्वीर भी दिखा रहे हैं गाजीपूर जेल पहुंचा है अबास अंसारी घर परिवार में जो तीन दिन आगामी तीन दिन आज कल परसो और जो कारिक्रम होन वाले हैं उन कारेक्रमों में शरकत करने के लिए पिरोल मिली है काजगंज जेल से गाज़िपूर जेल पहुंचा हुआ अबाज अंसारी पिता के काबर पर जाकर फातिहा पड़ेगा उपहिंद्र हमारे सहयोगी इस पर विस्तृत जानकारी के साथ इसमें लाइव मौजूद हैं सीधर करेंगे उपहिंद्र की तरफ उपहिंद्र आज कल और परसो यह वो तीन दिन है जो अबाज अंसारी गाज़िपूर जेल में पिताएगा एक पूरे मामले के ओपर एक एक अपडेट के साथ विशलेशन लेना चाहेंगे आज कल और तीन दिन जो यह रहने वाला ह इस पर सुरक्षा विवस्ता कितनी कड़े रहने वाली है घर परिवार में कौन-कौन से कारिक्रम होने वाले हैं जिनमें वो शिर्कत करने वाला है क्योंकि तीन दिन के बाद कासगंद जेल में बापसी हो जाएगी ओपेंद्र बिल्कुल देखिए मैं तस्वीरों के जरीए आपको इस पूरे मामले पर अपडेट देता हूँ एक एक तत्थ हम नीजोटीन के दर्शकों को बताते हैं यह है जिलाक कारगार गाजीपूर जहां पर फिलाल अबबास अंसारी पहुँच चुका है अबबास अंसारी तीन यहां रहेगा कस्टिडी पैरोल है और आज जो मुक्ष कारकम है जिसके लिए के पैरोल मिली है वो है फातिया आज मुक्तार अंसारी की कबर पर फातिया पढ़ा जाना है और खुद उसका बड़ा बेटा बास अंसारी ने यही गोहार लगाई थी कि उसको भी उसके पिता क पर फातिया पढ़ने दिया जाए जिसके बाद तीन दिन की कस्टिडी पैरोल मिली है और फिलाल अब आमको तस्वीरों में दिखाते हैं यह सुरक्षा विवस्ता है यहां से अब जो भी अंदर जा रहा है उसको सुरक्षा के बाद ही यहां पच्चिकिन के बाद ही अंदर ताव है और गाजीपूर से सानसच भी है तो उनको भी इसी में रखा गया था हलाकि भो छुट गये है वो बाहर है तो बेरिक नंबर 10 पे ही नखिटा और कहा आजैता है कभी मुक्तार अन्षारी बी जब घाजीपूर बें बन था मुक्तार अंसारी को भी बेरिक यहां से सुरक्षा व्यूस्ता में उनको मुहम्मदाबाद के कालीबाग जो कभिस्तान है वहां ले जाए जाएगा और कल का भी तुकि तीन दिन की पैरोल मिली है तो ऐसे में जो आज का जिक्र है पूरी पैरोल में वहां पढ़ी जानी है और अपने पिता की कबर पर कल और परसो क्या होने वाला है क्योंकि तीनों दिन वह अपने परिवार के साथ बिताने वाला है हाला कि कड़ी सुरक्षा के बीच में इससे पहले परिवार के लोगों नहीं है इसकी मांग से पहले मांग की दी कि इनके बेटे को फातिया पर आने दिया जाए जिस पर अब फैसलाइन के हक में दिया गया, तीन दिन की पेरोल मिल गई, कल और परसो क्या कारिक्रम होंगे जिसके लिए पेरोल दी गई है? शाम को पढ़ी जाती है, तो ऐसे में यह माना जारा है कि अबसे कुछ देर बाद करीब एक बज़े के आसपास अबबासंसारी को यहाँ सिल ले जाये जाएगा और मुहमधा अबास, कब्रिस्तान, कारिक्रम संपन्नु मुद्हे फातिया पढ़ने के बाद फिर एक बार अब पाज अंसारी को तीन तुन जाएं